मुस्कान देख रहे हो चेहरे पे, मुस्कान देख रहे हो यार। Ten hag को पता है कि हम डील करने वाले हैं Cody Gakpo के साथ, और Ten hag को सिर्फ इतना नहीं पता कि हम Cody Gakpo के साथ डील करने वाले हैं। कल शाम से अभी तक इतनी ज्यादा न्यूज आ चुकी है कि यूनाइटेड एक साथ दो डील पे वर्क करने की कोशिश कर रही है, Cody Gakpo और joao felix के लोन के लिए। लेकिन इतना ही नहीं भैया, Enzo Fernandez का नाम अभी तक सिर्फ लिवरपूल से जोड़ा जा रहा था, बट यूनाइटेड के हिसाब से, मतलब जो सोर्सेज हैं, जो भले ही मॉडरेट सोर्सेज हैं, उनके हिसाब से यूनाइटेड Enzo Fernandez के लिए भी ट्राई करेगी। तो अब ये जो डील्स हैं ये समर में ब्रेक होंगी या फिर ये विंटर में ब्रेक होंगी। बट वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपको भी फुटबॉल के बारे में हर एक छोटी न्यूज़ जाननी है, you know guys the transfer window is around the corner, a lot of things are happening in world football, it's very very difficult to keep a track on everything, but if you have got OneFootball application in your mobile phone, your life will be very very easy because it will keep you up to date with all the latest updates regarding the transfer rumors, about your favorite player, about your favorite club, and anything that is happening in the world of football. So without wasting any time, head over to the link given in description, download the OneFootball app now and make the full use of it. Why not? Because this footballing season is one of the best in the recent years. तो देखो Enzo Fernandez का अगर रिलीज क्लॉज प्ले करना होगा तो हमें 120 मिलियन देने पड़ेंगे, एंड विंटर विंडो में वो चीज़ कर पाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि विंटर विंडो में बजट आपका लिमिटेड होता है, आपको ज़्यादा फोकस समर रीबिल्ड पे करना चाहिए। एंड यूनाइटेड के हिसाब से अभी उनकी प्रायोरिटी मिडफील्ड नहीं है, अभी उनकी प्रायोरिटी है राइट बैक का एरिया और आपके सेंटर फॉरवर्ड का एरिया। अब यहां पर सेंटर फॉरवर्ड की पोजीशन के पास आपके पास कौन-कौन से प्लेयर्स हैं अभी जो टीम में मौजूद हैं? रोनाल्डो जा चुका है तो आपके पास एंथनी मार्शल बचते हैं जो कि out and out number 9 नहीं है, और मार्कस रैशफोर्ड बचते हैं जो कि इनसाइड फॉरवर्ड है। खैर हैं तो दोनों ही इनसाइड फॉरवर्ड, और जिन प्लेयर्स को आप टारगेट कर रहे हो वो भी आपके इनसाइड फॉरवर्ड्स ही हैं, out and out number 9 नहीं है। अब Ten hag का सिस्टम हमने शुरू सीजन के शुरू से अभी तक देखा है तो वो प्रॉपर नंबर 9 के साथ खिलाना नहीं चाह रहे इस टीम को, क्योंकि रोनाल्डो जब खेल रहे थे तो हमने देखा था कि जो सिस्टम था वो बिल्कुल चेंज हो जाता था, और एट टाइम्स हमने देखा था कि रोनाल्डो बहुत आइसोलेट हो जाते थे और रोनाल्डो को सप्लाई नहीं मिलती थी। और अभी जिन प्लेयर्स का नाम हम जोड़ रहे हैं, देखो हम चाहें तो डुसन व्लाहोविच के लिए जा सकते हैं क्योंकि युवेंटस की कंडीशन फाइनेंशियली उतनी स्ट्रांग नहीं है, और हम चाहें तो हम कैपिटलाइज कर सकते हैं। साथ ही साथ विक्टर ओसिमेन के बारे में भी हमें सोचा जाना चाहिए क्योंकि वहां पर अगर डूसन व्लाहोविच मतलब युवेंटस अगर बेचेगी तो शायद नेपोली उस पर कैपिटलाइज करने की कोशिश करे, या फिर आपकी एटलेटिको मैड्रिड भी आ रही है। लेकिन विक्टर ओसिमेन की जो मार्केट वैल्यू है शायद कोई और क्लब इतना ऊपर जाकर पे ना करे अदर देन Manchester United. लेकिन अगर Cody Gakpo आ जाते हैं तो शायद कहीं ना कहीं हमें ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आप फिर विक्टर ओसिमेन की डील होती नहीं देखोगे।
अब यहां पर सवाल यह आता है कि joao felix और Cody Gakpo में कौन ज्यादा सूटेबल है यूनाइटेड के इस सेटअप में। तो यार इस सीजन के हिसाब से देखा जाए तो Cody Gakpo के नंबर्स joao felix को बिल्कुल ही ज्यादा साइडलाइन कर देते हैं, क्योंकि joao felix ने अभी अभी तक सीजन में ज्यादा कुछ खास किया नहीं है other than the world cup. क्योंकि वर्ल्ड कप में आपने देखा कि joao felix एक अलग सिस्टम में खेल रहे थे, थोड़ी ज्यादा फ्रीडम थी उनके पास। ऐसा नहीं है कि सेंटोस ने कुछ अच्छे से मैनेज किया हो पोर्चुगल की टीम को, क्योंकि अगर अच्छे से किया होता तो हम एटलीस्ट सेमीफाइनल में तो जाते। लेकिन joao felix का जो पोटेंशियल है वो हमें वर्ल्ड कप में देखने को मिला, what he is capable of and what he can actually do on the football pitch. बात आती है यहाँ पे Cody Gakpo की, तो Cody Gakpo was at time competing for that golden boot award. Eventually वो जीत नहीं पाए क्योंकि उनकी टीम argentina से हार के बाहर हो गई, but he was a very impactful player. अब सोचो जिस टीम में ऑलरेडी वेल स्टेब्लिश्ड आपके प्लेयर्स जैसे कि मेम्फिस डीपे हो और बाकी अदर प्लेयर्स हो, उसमें एक यंग प्लेयर आकर वर्ल्ड कप जैसे टूर्नामेंट में आउटशाइन कर रहा है उन प्लेयर्स को। तो आपको पता है कि अभी पीएसवी इस सिचुएशन पे कैपिटलाइज जरूर करेगी। मैड्रिड का भी नाम जोड़ा जा रहा है Cody Gakpo के साथ, 50 मिलियन की वैल्यू रखी है Cody Gakpo के लिए। I think upfront fee pay करके Cody Gakpo को ले आना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि आपके आने वाले मैचेस बहुत ज्यादा टफ हैं। जनवरी आपका बहुत डिफिकल्ट है, फरवरी मार्च आपके बहुत डिफिकल्ट मंथ्स हैं, और उन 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 मौकों पर आपको कैपिटलाइज करना पड़ेगा। अभी आप यूरोपा में जाओगे तो यूरोपा इकलौती एक ऐसी टूर्नामेंट पे जहां पर अगर आप बार्सिलोना को हरा के आगे जाते हो टूर्नामेंट में तो आप वो टूर्नामेंट जीत सकते हो। कैरबा कप में हाँ ठीक है आपको चार्ल्टन मिली है, लेकिन जैसे जैसे आप आगे जाओगे वैसे वैसे आपको टफ कंपटीशन मिलेगा। मैन सिटी कंपटीशन में है, मैन सिटी ने इस टूर्नामेंट में अपना कब्जा जमा रखा है पिछले पाँच छः सालों से, तो कप गेम्स जीतना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर हम बार्सिलोना को हरा देंगे कैरबा कप में तो यार हमारे पास चांस, बार्सिलोना को हरा देंगे हम यूरोपा लीग में तो हमारे पास चांस है इस सिचुएशन में कुछ एक ट्रॉफी जीतने का छह साल के बाद। लेकिन बात आती है joao felix की, तो देखो यार joao felix ब्रूनो के डायरेक्ट कॉम्पिटिटर रहेंगे, क्योंकि joao felix आपके सेकंड स्ट्राइकर हैं, वो सेंटर फॉरवर्ड भी खेल सकते हैं, वो वाइड फॉरवर्ड भी खेल सकते हैं। लेकिन अभी वर्ल्ड कप में उन्होंने मेजॉरिटी टाइम्स नंबर टेन की पोजीशन को एकोमोडेट कर रखा था और उस केस में ब्रूनो को थोड़ी फ्रीडम मिल रही थी आगे जाने की। At the same time Bruno के आउट एंड आउट कॉम्पिटिशन के लिए अभी कोई प्लेयर है नहीं टीम के अंदर। आप डॉनी वैन डी बीक का नाम लोगे, but Donny van de Beek come on यार, तीन साल में हमने डॉनी वैन डी बीक को कुछ करते देखा नहीं है, तो it it really makes a sense कि आप डॉनी वैन डी बीक को कहो कि नहीं भाई तू ब्रूनो को कॉम्पिटिशन दे। बात आती है यहाँ पे Enzo Fernandez की डील की, तो देखो यार Enzo Fernandez की डील के लिए I don't think कि यूनाइटेड विंटर में पुश करेगी। लिवरपूल का प्री एग्रीमेंट का जो भी रिपोर्ट्स आई थी, मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी बेनफिका उस पर अमल कर जाएगी and they will agree such a deal with Liverpool, क्योंकि उनको पता है कि जिस हिसाब का वर्ल्ड कप रहा है Enzo Fernandez का, बहुत सारे क्लब्स आने वाले हैं। psg लर्क करेगी अभी, आप देख सकते हो लिवरपूल बिल्कुल जाएगी, गुंडोगन जाएंगे अभी मैन सिटी से, तो मैन सिटी भी पुश करना चाहेगी Enzo Fernandez की डील के लिए। यूनाइटेड को अगर फ्रेंकी डियोंग नहीं मिलते हैं तो वो Enzo Fernandez के लिए जाएंगे। हो सकता है रियल मैड्रिड भी पुश करे Enzo Fernandez की डील के लिए, तो अभी बेनफिका इतनी जल्दी किसी क्लब से प्री एग्रीमेंट नहीं करेगी, उनको पता है समर तक आते आते ये कंपटीशन और ज्यादा बढ़ जाएगा और मार्केट वैल्यू इवेंचुअली अगर आप बिडिंग वॉर पे आओगे तो और ज्यादा बढ़ता हुआ चला जाएगा। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए, I don't think Benfica अभी Enzo Fernandez की डील पे किसी भी क्लब के साथ प्री एग्रीमेंट करने वाली है। बात आई यहां पर अगर बाकी प्लेयर्स की, तो हमें हमें पता है कि यार अभी सारे ही प्लेयर्स को एक, एक ईयर का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन ट्रिगर करके दिया है। वैन बिसाका के बारे में न्यूज़ ये थी कि वैन बिसाका को ऑफलोड करना चाहती थी समर में ही यूनाइटेड, उन्होंने क्लियरली बोल दिया था वैन बिसाका को कि आपको अगर जाना है तो आप समर में जा सकते हो। बट मेरा सवाल ये है कि अगर आप वैन बिसाका को जाने दे रहे हो, क्या आपका ईथन लायट तैयार है राइट बैक की अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए? क्या वो इतना सक्षम है कि अगर डेलो इंजर्ड होता है सीजन में, जो कि अभी वो है, तो वो आकर परफॉर्मेंसेस दे? वैन बिसाका का अगर आप रिप्लेसमेंट ला रहे हो तो you have to focus on Malo Gusto, क्योंकि मालो गुस्तो के डिफेंसिव नंबर्स मैंने एक वीडियो बना रखी है पहले, उसमें मैंने शो किए थे कि डेलो के कंपैरिजन में कम है, लेकिन अगर आप जेरेमी फ्रिम्पोंग से कंपेयर करोगे तो he is better than Jeremie Frimpong. और ठीक है, अगर आप इन दोनों में से किसी को नहीं लेके आना चाह रहे हो, अगर आपको एक अटैकिंग थ्रेट चाहिए जो कि Ten hag की फुटबॉल डिमांड करती है, तो why not go for Denzel Dumfries, क्योंकि डेंजिल डम्फ्रीज का जैसा टूर्नामेंट रहा है वर्ल्ड कप, आपको पता है भाई कि अगर हम एक अटैकिंग फुटबॉल टीम बनाना चाह रहे हैं जो कि एक्सप्लोसिव हो, जो कि एक्सप्रेसिव हो, तो आपको ऐसे प्लेयर्स की जरूरत बिल्कुल पड़ने वाली है। But at the same time मेरा सवाल बस इतना सा है कि अगर यूनाइटेड अगर यूनाइटेड वाकई में बिसाका को बेचना चाह रही है तो समर विंडो से पहले विंटर में सेल करो और दो प्लेयर्स लेकर आओ, एक राइट बैक और एक सेंटर फॉरवर्ड। बाकी पोजीशंस आपकी समर में अपग्रेड हो जाएंगी। देखो आपको लगातार अपग्रेड तो करना है, हो सकता है हैरी मैगवायर आपका जाए समर में छोड़ के, तब आपको एक सेंटर बैक भी लाना पड़ेगा। हो सकता है विक्टर लिंडलॉफ को अगर आप ऑफलोड करते हो तो आपको एक सेंटर बैक लाना पड़ेगा। दोनों में से कोई भी जाएगा, एक सेंटर बैक तो जरूरी है, और नहीं भी जाएगा तो भी एक सेंटर बैक जरूरी, क्योंकि आपका एक्सेल ट्वांजे भी जाएगा क्लब छोड़ के, फिल जोन्स जाएंगे क्लब छोड़ के, तो आपको उन अपॉर्चुनिटीज पे कैपिटलाइज करना पड़ेगा। ऑल्सो आपको पता है कि फ्रेड का फ्यूचर अनसर्टेन है, आप फ्रेड को ऑफलोड करना चाहोगे एक साल के कॉन्ट्रैक्ट के बाद, अगर कोई बायर आता है तो आप उसको बिल्कुल बेचना चाहोगे, तो आपको एक मिडफील्डर भी चाहिए होगा समर में। और ये सारी जो डील्स हैं ये समर में ही हो तो बेहतर है, क्योंकि विंटर विंडो में आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ उन प्लेयर्स के ऊपर होना चाहिए जो आपके स्क्वाड में आकर डायरेक्टली फिट इन कर जाएं फर्स्ट इलेवन में। आपके पास विंटर में इतना ज्यादा पैसा डालकर इस चीज का टाइम नहीं है कि आप फिर वेट करो कि भाई इनको छह महीने देंगे तब ये फिट इन होंगे। नहीं, जो सीधे सीधे आके प्लान में फिट हो, जो डायरेक्ट रिप्लेसमेंट हो प्लेयर्स का, उनको लाना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब बाकी किसी क्लब के बारे में तो कोई अपडेट है नहीं ऐसी खास। Enzo Fernandez के बारे में जो थी वो मैंने आपको बता दी। And guys we are edging closer towards we are edging closer towards 50 के मार्क। तो if you haven't already subscribe, kindly do it, like this video, comment down below कि आप यूनाइटेड में joao felix या Cody Gakpo में से किसको देखना चाहते हो, और अगर आप दोनों को देखना चाहते हो तो क्या joao felix की डील हमें लोन पर ले लेनी चाहिए, क्योंकि वहां पर ऑब्लिगेशन टू बाय है, और Cody Gakpo आपके हिसाब से सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा।
And do let me know in comments कि Enzo Fernandez के फ्यूचर को लेकर आपका क्या प्रेडिक्शन है।